Hello friends, welcome to your channel women of essence. आज की वीडियो में हम LG dishwasher के control panel के बारे में पूरी जानकारी हासिल करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमारे LG dishwasher का control panel एक एलिगेंट टच control panel है। इसमें सबसे लेफ्ट साइड में पावर बटन, सबसे राइट साइड में स्टार्ट बटन और सेंटर में डिजिटल डिस्प्ले दिया गया है जो सिलेक्टेड वॉशिंग टाइम को शो करता है। सेंटर डिस्प्ले के लेफ्ट साइड में नाइन cycles दिए गए हैं और राइट साइड में efficiency options दिए गए हैं और उसके साथ ही performance options का एक ग्रुप दिया गया है। लेफ्ट साइड में दिए गए सभी cycles के साथ हम राइट साइड में दिए गए efficiency ऑप्शन और performance options को कंबाइन करके अपने डिशेस के लिए एक परफेक्ट वॉश Cycle को सेट कर सकते हैं। cycles की बात करें तो इसमें ऑटो, इको, टर्बो जैसे नाइन cycles हमें प्रोवाइड किए गए हैं। इन cycles को समझने से पहले हम efficiency और performance options के बारे में थोड़ी डिटेल जानकारी ले लेते हैं। efficiency options में dishwasher की अलग अलग कार्य क्षमता के अकॉर्डिंग तीन ऑप्शंस दिए गए हैं। इसमें पहला है डुअल जोन। इस ऑप्शन को सेलेक्ट करने पर ऑटोमेटिकली अपर आर्म की स्प्रे इंटेंसिटी कम और लोअर आर्म की स्प्रे इंटेंसिटी बढ़ जाती है। इसलिए हमें लाइटली सॉइल डिशेस को अपर रैक में और हेवीली सॉइल डिशेस को लोअर रैक में रखना चाहिए। अगर हमें कम डिशेस को वॉश करना है तो हम उन्हें किसी एक ही रैक में रखकर उसे वॉश कर सकते हैं। उसके लिए हमें सेलेक्ट करना होगा हाफ लोड ऑप्शन। इसका एरो जब ऊपर की तरफ शो करता है तो हमें यूटेंसिल्स को ऊपर के रैक में रखना होगा और जब डाउन एरो होगा तो हम यूटेंसिल्स को नीचे के रैक में रखकर वॉश करेंगे। अगर वॉशिंग के समय वॉशिंग और रिंसिंग के टेम्परेचर को रिड्यूस कर दिया जाए तो एनर्जी को सेव किया जा सकता है। एनर्जी सेवर ऑप्शन ठीक यही काम करता है, पर इसमें हमें हैवी सॉइल डिशेस को नहीं धोना चाहिए। तो चलिए अब समझ लेते हैं हम performance options को। इन ऑप्शंस में पहला ऑप्शन स्टीम ऑप्शन आता है। इस ऑप्शन में वॉशिंग के दौरान स्टीम को ऐड किया जाता है ताकि हमारी वॉशिंग परफॉर्मेंस अच्छी हो सके। अगला ऑप्शन आता है हाई टेम्परेचर ऑप्शन और इस ऑप्शन में वॉशिंग के दौरान वॉशिंग और रिंसिंग के टेम्परेचर को काफ़ी हाई कर दिया जाता है ताकि हम हैवीली सॉइल डिशेस को अच्छे तरीके से वॉश कर सकें। तो चलिए बढ़ते हैं अब अगले ऑप्शन की तरफ जो है एक्स्ट्रा ड्राई ऑप्शन। ये ऑप्शन यूटेंसिल्स के ड्राइंग परफॉर्मेंस को इन्हेंस करता है पर उसके साथ ही Cycle के टाइम को भी इंक्रीज़ कर देता है। तो अब हम बात कर लेते हैं एक स्पेशल फीचर की। यदि हमें अपने यूटेंसिल्स को इमीडिएटली वॉश नहीं करना है तो हम अपने dishwasher को डिले स्टार्ट की सेटिंग पे सेट कर सकते हैं। डिले स्टार्ट बटन को हर बार दबाने पर एक एक घंटे की सेटिंग आगे बढ़ती जाती है।
जैसा कि आप डिस्प्ले पर देख सकते हैं कि हम अपने डिले टाइम को एक से लेकर 12 घंटे तक एक्सटेंड कर सकते हैं। डिले स्टार्ट की सेटिंग को डिसेबल करने के लिए हमें पावर ऑफ करके दोबारा से साइकिल को सेट करना होगा। तो चलिए अब बात कर लेते हैं हम मशीन में दिए गए नाइन वॉश साइकिल्स की। इसमें हमारा सबसे पहले आता है ऑटो साइकिल। इस साइकिल में वॉशिंग को सेट करने पर ये सबसे पहले डिशेस के सॉइल लेवल को और वाटर क्लैरिटी को डिटेक्ट करता है और उसी के अकॉर्डिंग टाइम को सेट करता है। इसलिए अलग-अलग लोड में हमारा वॉशिंग का टाइम साइकिल अलग-अलग हो सकता है। मिक्स टाइप के लोड के लिए ये साइकिल परफेक्ट है। इसके अलावा मैं आपको याद दिलाना चाहती हूँ कि इस साइकिल के साथ भी हम अलग-अलग एफिशिएंसी और परफॉर्मेंस ऑप्शंस को सेलेक्ट कर सकते हैं, जिनके बारे में हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। तो बढ़ते हैं अगले साइकिल की ओर, जो कि है इंटेंसिव साइकिल। इस साइकिल में हम हैवीली सॉइल्ड डिशेस को वॉश कर सकते हैं। ये बेसिकली स्टीम साइकिल्स के अंतर्गत आता है। इसमें तीन स्टीम साइकिल्स दिए गए हैं, इंटेंसिव, डेलिकेट और रिफ्रेश। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि इंटेंसिव के साथ स्टीम ऑटोमेटिकली सेलेक्ट हो चुका है। हम चाहें तो इसे डिसेलेक्ट भी कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं अब अगले साइकिल की ओर। ये है डेलिकेट साइकिल। इस साइकिल में इसके नाम के अकॉर्डिंग हम डेलिकेट यूटेंसिल्स जैसे ग्लास, फाइबर आदि के बर्तन धो सकते हैं और इसके साथ भी स्टीम सेलेक्ट है और इसको हम डिसेलेक्ट भी कर सकते हैं। अगला साइकिल आता है रिफ्रेश साइकिल और इस साइकिल में हम उन डिशेस को वॉश करते हैं जो काफ़ी लंबे समय से हमने यूज़ नहीं की हैं। इस साइकिल में हमें डिटर्जेंट यूज़ करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं होती है। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं, रिफ्रेश साइकिल स्टीम के साथ कॉम्बिनेशन में आता है, इसे हम रिमूव नहीं कर सकते। नेक्स्ट आता है इको साइकिल। वाटर और एनर्जी की एफिशिएंसी के लिए ये बेस्ट साइकिल है और नॉर्मली सॉइल्ड डिशेस के लिए ये परफेक्ट साइकिल साबित होता है। और इस साइकिल के साथ भी हम अलग-अलग एफिशिएंसी और परफॉर्मेंस साइकिल्स को चूज़ कर सकते हैं। बढ़ते हैं अगले साइकिल की ओर। ये है टर्बो साइकिल। ये साइकिल एक घंटा चालीस मिनट का सेलेक्ट होता है और इसके साथ extra dry option automatically select हो जाता है। हम चाहें तो एक्स्ट्रा ड्राई ऑप्शन को हटाकर वॉशिंग टाइम को रिड्यूस कर सकते हैं। हमारी कन्वीनियंस के लिए control panel पे कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स भी दिए गए हैं, जैसे मशीन क्लीन, रिंस, एक्सप्रेस और राइट साइड में कंट्रोल लॉक, वाईफाई और कैंसिल के ऑप्शंस। इन एक्स्ट्रा फंक्शंस को हम थ्री सेकेंड्स तक होल्ड करके इनेबल कर सकते हैं। इंटेंसिव को हम थ्री सेकेंड तक दबा के रखेंगे तो हमारा ये मशीन क्लीन इनेबल हो जाएगा, जो कि वन आवर ट्वेंटी थ्री सेकेंड्स का है। इस फंक्शन में मशीन अपने इंटरनल बॉडी की सेल्फ क्लीनिंग करती है। एवरी थर्टी साइकिल्स के बाद मशीन क्लीन की ज़रूरत पड़ जाती है और ये सेंटर का आइकन एलिमिनेट हो जाता है।
कभी-कभी हमारी डिशेस कम होने पर हम उन्हें इमीडिएटली वॉश नहीं करना चाहते। इस केस में हमारा रिंसिंग का ऑप्शन काफ़ी काम आता है। ये केवल 18 मिनट्स का होता है और इसमें हम बर्तनों की सिर्फ धुलाई करते हैं और इस वजह से मशीन में क्रिएट होने वाली बैड स्मेल को अवॉइड कर सकते हैं और नेक्स्ट टाइम हम उसमें और भी डिशेस को लोड करके फाइनल वॉश कर सकते हैं। और अब बढ़ते हैं हम एक्सप्रेस फंक्शन की ओर। कम समय में नॉर्मल वॉशिंग के लिए ये एक बेस्ट ऑप्शन होता है। इस साइकिल में डिटर्जेंट टैबलेट को यूज़ करना रिकमेंडेड नहीं होता है क्योंकि ये एक क्विक साइकिल है और पॉसिबिलिटी है कि इसमें डिटर्जेंट टैबलेट पूरी तरह से डिज़ोल्व ना हो पाए। इन साइकिल्स के अलावा भी कंपनी हमें कुछ डेडिकेटेड एक्स्ट्रा साइकिल्स प्रोवाइड करती है, जिन्हें हम यहाँ इस बटन से डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने इस समय पी थ्री कोड का साइकिल सेलेक्ट किया हुआ है, पर इसके लिए हमें अपने फ़ोन से अपनी मशीन को वाईफाई के थ्रू कनेक्ट करना होगा। कंट्रोल लॉक फीचर वॉशिंग के दौरान सेटिंग्स के एक्सीडेंटल चेंज को प्रिवेंट करता है। इस फीचर को एक्टिवेट या डीएक्टिवेट करने के लिए हाफ लोड और एनर्जी सेवर बटन्स को थ्री सेकेंड्स तक दबाना होता है और डिस्प्ले पर सी एल लिखकर दिखाई देता है। इस फीचर के एक्टिवेट होते ही पावर बटन को छोड़कर बाकी सभी बटन लॉक हो जाते हैं। इसमें कुछ स्मार्ट फंक्शंस दिए गए हैं जिन्हें हम अपने स्मार्टफोन के थ्रू यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए हमें अपने फ़ोन और अप्लायंस को वाईफाई राउटर से कनेक्ट करना होता है। इस फंक्शन को इनेबल करने से हम अपने फ़ोन के थ्रू मशीन की मॉनिटरिंग कर सकते हैं, डाउनलोड साइकिल, स्मार्ट डायग्नोसिस जैसे फंक्शंस का लाभ उठा सकते हैं। हमारा लास्ट फंक्शन है कैंसिल। इस फंक्शन का यूज़ हम तब कर सकते हैं जब किसी रनिंग साइकिल के दौरान हमें मशीन को स्टॉप करना है या साइकिल को चेंज करना है। कंट्रोल पैनल के सेंटर पे हमें चार इंडिकेटर्स मिलते हैं। ये स्टार इंडिकेटर हमारे रिंसेट को बताता है, मशीन क्लीन की रिक्वायरमेंट को ये मशीन आइकन इंडिकेट करता है, वाईफाई से कनेक्ट होने पे ये वाईफाई इंडिकेट करता है और एस आइकन हमें सॉल्ट की कमी को दर्शाता है। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो से रिलेटेड किसी भी क्वेरी के लिए आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं।